Hello guys, investment for wealth channel पे आपका स्वागत है। आई होप आप सब लोग अच्छे होंगे। आज मैं आप लोगों के लिए एक नया वीडियो लेके आया हूँ और आज का जो टॉपिक है वो है top 10 mutual fund in 2024, इसका पार्ट 10। मैंने ऑलरेडी चैनल पे पार्ट 1 से पार्ट 9 तक वीडियो अपलोड कर चुका हूँ। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा तो मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में उस वीडियो का लिंक प्रोवाइड कर दूंगा, आप उस लिंक पे जाकर वीडियो को ज़रूर देख लीजिएगा। तो गाइज, आज जिस फंड के बारे में मैं बात करने वाला हूँ वो है एक स्मॉल कैप फंड। तो चलिए सबसे पहले हम फंड के नाम जान लेते हैं। तो गाइज, आज जिस फंड के बारे में मैं बात करने वाला हूँ वो है sundaram small cap fund direct growth. ये नाम आप देख सकते हैं। उसके ठीक नीचे इस फंड के रिस्क के बारे में बताए गए हैं। तो गाइज, आप देख सकते हैं ये एक वेरी हाई रिस्क कैटेगरी का फंड है, इसीलिए यहाँ पे लिखा गया है वेरी हाई रिस्क। उसके बाद इस फंड के कैटेगरी के बारे में बताया गया है। तो गाइज, आप देख सकते हैं ये एक इक्विटी कैटेगरी का फंड है। उसके बाद ये एक स्मॉल कैप फंड है, इसीलिए यहाँ पे स्मॉल कैप लिखा हुआ है। उसके ठीक नीचे इस फंड के रिटर्न के बारे में बताया गया है, मतलब ये फंड अभी तक कितना रिटर्न प्रोवाइड कर चुका है। तो चलिए गाइज, आप हम देख लेते हैं ये फंड अभी तक कितना रिटर्न प्रोवाइड किया है। तो गाइज, मैं अगर 1 मंथ पे क्लिक करता हूँ तो आप देख सकते हैं zero point seven one percentage negative return show कर रहा है। उसके बाद मैं अगर 6 मंथ पे क्लिक करता हूँ तो आप देख सकते हैं eleven point five eight percentage return छः महीना पे प्रोवाइड कर चुका है। उसके बाद हम अगर 1 ईयर पे क्लिक करते हैं तो आप देख सकते हैं forty three point three five percentage return एक साल में प्रोवाइड कर चुका है। उसके बाद हम अगर 3 ईयर पे क्लिक करते हैं तो आप देख सकते हैं twenty five point seven two percentage return 3 साल में प्रोवाइड कर चुका है। उसके बाद हम अगर 5 ईयर पे क्लिक करते हैं तो आप देख सकते हैं twenty four point six two percentage return 5 साल में प्रोवाइड कर चुका है। उसके बाद मैं अगर ऑल पे क्लिक करता हूँ तो आप देख सकते हैं nineteen point four six percentage return all पे प्रोवाइड कर चुका है। और ऑल का मतलब है ये फंड जब से शुरू हुआ है तब से अब तक कितना रिटर्न प्रोवाइड किया है। तो चलिए गाइज, अब हम देख लेते हैं ये फंड कब शुरू हुआ था। तो गाइज, आप देख सकते हैं ये फंड शुरू हुआ था सेकेंड ऑफ जनवरी 2013। और आज के डेट भी हम देख लेते हैं। तो गाइज, आप देख सकते हैं आज है थर्टी फर्स्ट मई 2024, मतलब ये फंड 11 साल से चल रहा है और हर साल 19.46% रिटर्न प्रोवाइड कर चुका है। उसके ठीक नीचे आप देख सकते हैं यहाँ पे लिखा हुआ है इन्वेस्टेड पे 800 और टोटल रिटर्न पे 2.12%। इसका मतलब है गाइस, मेरा ऑलरेडी इस फंड पे इन्वेस्टमेंट है, मैं SIP के थ्रू इस फंड पे इन्वेस्टमेंट करता हूँ, तो इसीलिए यहाँ पे ऐसा शो कर रहा है। उसके ठीक नीचे आप देख सकते हैं गाइस, यहाँ पे एनएवी के बारे में बताया गया है। तो गाइस, इस फंड के करंट एनएवी है 251.56।
उसके बाद है रेटिंग। तो गाइज आप देख सकते हैं इस फंड का रेटिंग है टू। उसके बाद है मिनिमम SIP अमाउंट। तो गाइज आप अगर इस फंड पे SIP करना चाहते हैं तो आप मिनिमम वन हंड्रेड रुपीज़ से SIP शुरू कर सकते हैं। उसके बाद है फंड साइज। तो गाइज आप देख सकते हैं इस फंड पे अभी तक 3145 करोड़ अमाउंट इन्वेस्टमेंट हो चुका है। उसके ठीक नीचे रिटर्न कैलकुलेटर दिया गया है। तो गाइज आप यहाँ से मंथली SIP और one time investment return calculate कर सकते हैं एक साल, तीन साल और पाँच साल में। इससे आपको एक बेसिक आइडिया मिल जाएगा। उसके ठीक नीचे होल्डिंग दिया गया है। तो गाइज आप देख सकते हैं टोटल 75 कंपनी में इस फंड का होल्डिंग है। मतलब हम जो सौ रुपये इस फंड पे इन्वेस्टमेंट करने वाले हैं वो सौ रुपये 75 कंपनी में डाइवर्सिफाइड हो जाएगा और कौन से कंपनी में कितना परसेंटेज अमाउंट जाएगा वो इस साइड में दिया गया है। तो गाइज आप वो भी यहाँ से चेक कर सकते हैं। उसके बाद हम अगर इस एसेट पे क्लिक करते हैं तो हमें मिल जाएगा इंस्ट्रूमेंट। इसका मतलब है कौन से कंपनी में कौन से कैटेगरी में पैसा इन्वेस्टमेंट है वो यहाँ पे दिया गया है। तो गाइज आप देख सकते हैं हर एक कंपनी में इक्विटी में पैसा इन्वेस्टमेंट है। उसके बाद हम अगर इस इंस्ट्रूमेंट पे क्लिक करते हैं तो हमें मिल जाएगा सेक्टर। तो गाइज आप देख सकते हैं लगभग हर एक सेक्टर में पैसा इन्वेस्टमेंट है, तो वो भी आप यहाँ से चेक कर सकते हैं। उसके ठीक नीचे गाइज आप देख सकते हैं यहाँ पे रिटर्न एंड रैंकिंग बताए गए हैं। तो आप यहाँ से एक साल, तीन साल, पाँच साल और ऑल पे रिटर्न चेक कर सकते हैं और इस फंड के रैंकिंग चेक कर सकते हैं। उसके ठीक नीचे सिमिलर फंड दिया गया है। सिमिलर फंड का मतलब है इस फंड के साथ दूसरे फंड का एक कंपैरिजन किया गया है। इसका मतलब दूसरे फंड अभी तक कितना परसेंटेज रिटर्न प्रोवाइड कर चुका है और ये फंड अभी तक कितना परसेंटेज रिटर्न प्रोवाइड कर चुका है, इसका एक कंपैरिजन किया गया है। और दूसरे फंड का एक्सपेंस रेशियो क्या है और इस फंड का एक्सपेंस रेशियो क्या है उसका एक कंपैरिजन किया गया है। तो आप यहाँ से वो भी चेक कर सकते हैं। उसके ठीक नीचे दिया गया है expense ratio, exit load and tax. तो गाइस इस फंड का एक्सपेंस रेशियो है 0.82 परसेंटेज। उसके बाद है एग्जिट लोड। तो गाइस आप अगर आपका पैसा एक साल के पहले एग्जिट कर लेते मतलब रिडीम कर लेते हैं तो आपको वन परसेंट एग्जिट लोड देना पड़ेगा। उसके बाद है स्टैम्प ड्यूटी ऑन इन्वेस्टमेंट। तो गाइज आप देख सकते हैं zero point zero zero five percent है स्टैम्प ड्यूटी ऑन इन्वेस्टमेंट। उसके बाद है टैक्स इम्प्लीकेशन। तो गाइज आप अगर आपका पैसा एक साल के पहले रिडीम कर लेते हैं तो आपको 15% टैक्स देना पड़ेगा और आप अगर एक साल के बाद आपका पैसा रिडीम करते हैं तो आपको ten percent L T C G tax देना पड़ेगा। एल टी सी जी का मतलब है long term capital gain. If अगर आपका रिटर्न वन लाख के ऊपर है तभी आपको ये ten percent L T C G tax देना पड़ेगा। उसके बाद है फंड मैनेजमेंट। तो गाइज आप देख सकते हैं इस फंड पे टोटल दो मैनेजर है और उनका डिटेल्स आप अगर इस व्यू डिटेल्स पे क्लिक करेंगे तो आपको मिल जाएगा। तो यहाँ से आप उनका एडुकेशनल डिटेल्स और उनका एक्सपीरियंस, मतलब वो अभी तक कौन-कौन से फंड पे मैनेजिंग का काम किया है वो आप यहाँ से चेक कर सकते हैं।
तो गाइस आप अगर इस फंड पे SIP करना चाहते हैं तो आप SIP कर सकते हैं मात्र सौ रुपये से। और आप अगर इस फंड पे वन टाइम इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं या फिर लमसम करना चाहते हैं वो भी आप कर सकते हैं, क्योंकि यहाँ पे आप देख सकते हैं वन टाइम भी ओपन है और SIP भी ओपन है, इसीलिए। तो गाइस चलिए अब हम रिटर्न कैलकुलेट करके चेक कर लेते अगर हमने 2013 पे इस फंड पे SIP शुरू किए होते तो आज हमें कितना अमाउंट मिल जाता। तो गाइस ये फंड शुरू हुआ था 2013 में और हर साल 19.46 परसेंटेज रिटर्न प्रोवाइड कर चुका है। तो गाइस आप देख सकते हैं मैं रिटर्न कैलकुलेट करने के लिए कैलकुलेटर पे आ गया हूँ। आप किसी भी ऐप से रिटर्न कैलकुलेट कर सकते हैं, पर मैं इस ऐप पे आया हूँ इसीलिए ये जो ऐप है यहाँ पे मिनिमम 100 रुपीज़ से SIP कैलकुलेट होता है, पर दूसरा कुछ ऐप है जहाँ पे मिनिमम 500 रुपीज़ से ही SIP कैलकुलेट होता है, इसीलिए मैं इस ऐप पे आया हूँ क्योंकि मुझे 100 रुपीज़ से SIP कैलकुलेट करना है। तो चलिए गाइस अब हम रिटर्न कैलकुलेट करके देख लेते हैं। तो गाइस ये जो फंड है यहाँ पे 100 रुपीज़ से SIP होता है, इसीलिए मैं मंथली इन्वेस्टमेंट पे 100 रुपीज़ लिख देता हूँ। और ये फंड शुरू हुआ था 2013 में और अभी चल रहा है 2024, मतलब 11 साल से चल रहा है। उसके बाद है एक्सपेक्टेड रिटर्न। तो गाइज मैं मान लेता हूँ कि ये फंड 19 परसेंटेज रिटर्न प्रोवाइड कर चुका है, तो मैं इसीलिए एक्सपेक्टेड रिटर्न पे 19 लिख देता हूँ। तो गाइज आप देख सकते हैं हम अगर इस फंड पे 2013 में 100 रुपीज़ से SIP शुरू किए होते तो आज हम लोगों का इन्वेस्टमेंट हो जाता 13,200 रुपीज़ और हमें रिटर्न मिल जाता 31,413 रुपीज़। और अगर हमने इस फंड पे 2013 में 500 रुपीज़ से SIP शुरू किए होते तो आज हमें कितना अमाउंट मिल जाता वो भी हम चेक कर लेते। तो गाइज मैं मंथली इन्वेस्टमेंट पे 500 लिख देता हूँ। तो गाइज आप देख सकते हैं अगर हमने 2013 पे 500 रुपीज़ से SIP शुरू किए होते इस फंड पे तो आज के दिन हम लोगों का इन्वेस्टमेंट हो जाता 66,000 और हमें रिटर्न मिल जाता one lakh fifty seven thousand sixty five rupees. तो गाइज़ अभी अगर हम लोग SIP शुरू करना चाहते हैं इस फंड पे 20 साल के लिए तो हमें 20 साल बाद कितना अमाउंट मिल जाएगा वो भी हम चेक कर लेते हैं। तो मैं सिर्फ इन्वेस्टमेंट पीरियड पे 20 लिख देता हूँ। तो गाइज़ आप देख सकते हैं टोटल इन्वेस्टमेंट हो जाएगा 20 साल में वन लाख ट्वेंटी थाउजेंड और हमें रिटर्न मिल जाएगा twelve lakh thirty nine thousand eight hundred twenty nine rupees. और अगर हमने इस फंड पे वन थाउजेंड रुपीज़ से SIP शुरू करें आज के दिन तो हमें 20 साल बाद कितना अमाउंट मिल जाएगा वो भी हम चेक कर लेते हैं। तो मैं मंथली इन्वेस्टमेंट पे वन थाउजेंड रुपीज़ लिख देता हूँ।
तो गाइज आप देख सकते हैं टोटल 20 साल में हम लोगों का इन्वेस्टमेंट हो जाएगा टू लाख फोर्टी थाउजेंड और हमें रिटर्न मिल जाएगा twenty four lakh seventy nine thousand six hundred fifty seven rupees. और अगर हमने टू थाउजेंड रुपीज़ से SIP शुरू करें तो हमें कितना अमाउंट मिल जाएगा 20 साल में, वो भी हम चेक कर लेते हैं। तो गाइज आप देख सकते हैं टोटल इन्वेस्टमेंट हो जाएगा फोर लाख एट्टी थाउजेंड और हमें रिटर्न मिल जाएगा forty nine lakh fifty nine thousand three hundred fifteen rupees. तो गाइज हम अगर इस फंड पे फाइव थाउजेंड रुपीज़ से SIP शुरू करें तो हमें कितना अमाउंट मिल जाएगा वो भी हम चेक कर लेते हैं 20 साल में। तो गाइज आप देख सकते हैं टोटल इन्वेस्टमेंट हो जाएगा ट्वेल्व लाख और हमें रिटर्न मिल जाएगा one crore twenty three lakh ninety eight thousand two hundred eighty seven rupees. और इस साइड में ग्राफ दिया गया है। तो गाइज आप देख सकते हैं ये जो रेड वाला जोन है ये है टोटल रिटर्न और ये जो व्हाइट वाला जोन है ये है टोटल इन्वेस्टमेंट। तो गाइज आप अगर इस फंड पे लमसम करना चाहते हैं या फिर वन टाइम इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं वो भी आप कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पे वन लाख रुपए से लमसम चेक कर लेता हूँ कितना अमाउंट मिल जाएगा 20 साल में। तो गाइज आप देख सकते हैं मैं मंथली इन्वेस्टमेंट पे वन लाख रुपीस लिख दिया और इन्वेस्टमेंट पीरियड पे मैं 20 लिख देता हूँ क्योंकि मैं 20 ईयर के लिए कैलकुलेट करना चाहता हूँ इसीलिए। और एक्सपेक्टेड रिटर्न पे मैं 19 लिख देता हूँ। तो गाइज आप देख सकते हैं हमें रिटर्न मिल जाएगा thirty one lakh forty two thousand eight hundred ninety seven rupees. तो गाइज ये अब हम देख लेते हैं मेरा जो ऑलरेडी इन्वेस्टमेंट है Mutual Fund पे, मैं जो SIP करता हूँ वहाँ पे अभी तक कितना अमाउंट इन्वेस्टमेंट मेरा हो चुका है और अभी मुझे कितना अमाउंट रिटर्न मिल रहा है वो हम चेक कर लेते हैं। तो गाइज आप देख सकते हैं ये है मेरा टोटल इन्वेस्टमेंट fifteen thousand two hundred forty eight rupees और मुझे टोटल रिटर्न मिल रहा है one thousand two hundred ninety nine rupees और परसेंटेज वाइज अगर देखा जाए eight point five two percentage return मुझे मिल रहा है और वन डे रिटर्न भी आप देख सकते हैं seventy point five six return मुझे मिल रहा है। तो चलिए गाइज अब हम पोर्टफोलियो एनालिसिस देख लेते हैं। तो गाइज मैंने SIP शुरू किया था 25 अक्टूबर 2023 और आज के डेट हम देख लेते हैं, आज है सेकेंड ऑफ जून 2024, मतलब लगभग छः महीना हो चुका है और अभी सात महीना चल रहा है। तो अभी तक मैं fifteen thousand two hundred forty eight rupees investment कर चुका हूँ SIP के थ्रू और बीच बीच में जब भी मार्केट फॉल किया था वहाँ पे मैंने टॉपअप भी किया था कई बार।
तो गाइज आप देख सकते हैं मेरा कुछ दिन पहले रिटर्न था 1525 रुपीज़, पर वहाँ से मार्केट तीन दिन लगातार फॉल किया, तो जिसके वजह से अभी मुझे रिटर्न थोड़ा सा कम मिल रहा है, one thousand two hundred ninety nine rupees return मुझे मिल रहा है। पर 26 तारीख मेरा SIP डेट था, तो इसीलिए यहाँ पे अमाउंट ऐड हो गया है। तो चलिए गाइज़, जो फंड मुझे ज़्यादा रिटर्न प्रोवाइड कर रहा है अभी वो हम चेक कर लेते हैं। तो गाइज़ फंड का नाम आप देख सकते हैं H D F C defence fund direct growth, ये है फंड का नाम। तो गाइज़ आप देख सकते हैं टोटल इन्वेस्टमेंट हो चुका है मेरा एट हंड्रेड रुपीज़ और मुझे रिटर्न मिल रहा है टू हंड्रेड थर्टी सिक्स रुपीज़। और अभी सत्ताईस तारीख मेरा SIP यहाँ पे ऐड हुआ है, तो आप देख सकते हैं टोटल यूनिट मुझे मिला है four point five six two unit मुझे मिला है। तो गाइज़ अब भी अगर SIP करते हैं या फिर SIP करना चाहते हैं, इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं, तो ये अभी बहुत अच्छा मौका है, क्योंकि अभी मार्केट दो तीन दिन से फॉल कर रहा है, तो आप यहाँ पे SIP शुरू कर सकते हैं, आपको ज़्यादा यूनिट मिल जाएगा आप अगर अभी SIP शुरू करते हैं। पर आप अगर इन्वेस्टमेंट करते हैं तो आप लॉन्ग टर्म के लिए इन्वेस्टमेंट करिए ताकि आपको ज़्यादा रिटर्न मिले। आप अगर शॉर्ट टर्म के लिए इन्वेस्टमेंट करते हैं तो आपको ज़्यादा रिटर्न नहीं मिल सकता है, क्योंकि शॉर्ट टर्म में ज़्यादा रिटर्न नहीं मिलता है, इसीलिए। तो चलिए गाइज अब हम चैनल के बारे में बात कर लेते हैं। तो गाइज आप देख सकते हैं ये है चैनल, और अभी मुझे करंट सब्सक्राइबर है चैनल पे 153 सब्सक्राइबर है, पर चाहिए 1000 और वॉच आवर चाहिए 4000, पर अभी मुझे मिल रहा है 594 आवर वॉच टाइम। तो गाइज़ अब जल्दी से ये क्राइटेरिया कंप्लीट कीजिए ताकि मैं चैनल को मोनेटाइजेशन के लिए अप्लाई कर पाऊँ। तो अब देख सकते हैं मैं दो दिन पहले ही एक वीडियो अपलोड किया था चैनल पे, क्वांट Small cap fund के बारे में मैंने रिव्यू किया था, तो उस पर व्यूज़ आ रहा है 385, पर लाइक आप देख सकते हैं ओनली 13। और आज ही मैंने एक शॉर्ट्स वीडियो अपलोड किया था चैनल पे, तो आप देख सकते हैं उस पर व्यू आ रहा है 33, पर मुझे लाइक मिल रहा है ओनली 7। तो गाइज़ आपको अगर वीडियो अच्छा लगता है तो वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि आपका एक लाइक और चैनल सब्सक्राइब ये हमें बहुत मोटिवेट करता है, इसीलिए। तो गाइज़ ये था आज का वीडियो। आपको अगर वीडियो अच्छा लगता है तो वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और वीडियो को अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। और आप अगर चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन प्रेस कीजिए ताकि मैं कोई भी नया वीडियो चैनल पे अपलोड करूँ उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुँचे। और चैनल पे पिछले वाला जो वीडियो है वो अगर आपने नहीं देखा तो मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में उस वीडियो का लिंक प्रोवाइड कर दूंगा, आप उस लिंक पे जाकर वीडियो को ज़रूर देख लीजिएगा। धन्यवाद।